नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
चलिए हम लोग अभ्यास करते हैं कुछ अन्य प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का जो हमारे चैप्टर थर्ड धातु एवं अधातु से संबंधित हैं। ये ऐसे प्रश्न हैं जो पिछले कुछ वर्षों से बोर्ड परीक्षाओं में बार-बार पूछे जा रहे हैं, तो ये आपकी आने वाली परीक्षाओं की दृष्टि से भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इनकी प्रैक्टिस आपको करते रहनी है और इनको रिवाइज भी आपने करते रहना है। तो देखिए इसमें जो आज का हमारा पहला प्रश्न है वह है, एक धातु तथा एक अधातु का नाम बताइए जो सामान्य ताप पर द्रव अवस्था में पाई जाती हैं। देखिए जब हमने धातु और अधातु पढ़ा था तब हमने देखा था कि धातुएँ ज्यादातर ठोस अवस्था में पाई जाती हैं, है ना, और अधातुएँ सामान्यतः ठोस और गैसीय अवस्था में पाई जाती हैं। लेकिन हमने साथ ही साथ कुछ अपवाद भी देखे थे जिनमें जो धातु थी वह द्रव अवस्था में पाई जा रही थी और एक अधातु भी ऐसी थी जो कि द्रव अवस्था में पाई जा रही थी। तो उन्हीं को आज हमने रिवाइज कर लेना है फिर से। कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में पाई जाती है, उसका क्या नाम होता है? पारा या फिर मरकरी, और उसका क्या प्रतीक होता है? एच जी, ठीक है। वहीं ऐसी अधातु जो द्रव अवस्था में पाई जाती है उसका क्या नाम होता है? ब्रोमीन, जिसका प्रतीक क्या होता है? बी आर। तो ये प्रश्न एक नंबर में पूछा गया था। इसमें केवल ऐसी धातु और अधातु के नाम लिखने थे जो सामान्य ताप पर द्रव अवस्था में पाई जाती हैं, तो हमने उनके नाम लिख दिए, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। देखिए जो अगला प्रश्न है, आयनिक यौगिकों के सामान्य गुणधर्मों का उल्लेख कीजिए तथा स्पष्ट कीजिए कि आयनिक यौगिकों का गलनांक उच्च क्यों होता है।
देखिए, जब हम लोग आयनिक यौगिक पढ़ रहे थे तब हमने डिस्कस किया था एक धातु और एक अधातु आपस में किस प्रकार से यौगिकों का निर्माण कर पाते हैं। हमने एक बहुत ही इजी सा एग्जाम्पल लिया था सोडियम क्लोराइड का। इसमें हमने देखा था कि सोडियम एक धातु है, जबकि जो क्लोरीन होती है वह क्या होती है, एक अधातु होती है। सोडियम के बाह्यतम कोश में एक इलेक्ट्रॉन होता है, जिसको अगर ये त्याग दे तो इसका एल कोश क्या हो जाता है, इसका बाह्यतम कोश बन जाता है और इसका संयोजकता कोश पूर्ण कहलाता है, ठीक है। जबकि जो क्लोरीन होता है इसके बाह्यतम कोश में होते हैं सात इलेक्ट्रॉन। कितने हो गए? छह हो गए, एक सात, सात इलेक्ट्रॉन। इसको चाहिए एक इलेक्ट्रॉन और, ताकि इसका जो बाह्यतम कोश है वह क्या हो जाए, आठ इलेक्ट्रॉनों से पूर्ण हो जाए और इसकी संयोजकता संतुष्ट हो जाए। तो ये सोडियम क्या करता है, ये सोडियम का परमाणु अपना जो एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन है वह इसको दे देता है। इसकी संयोजकता भी संतुष्ट हो जाती है, इसकी भी संतुष्ट हो जाती है। और जो सोडियम क्लोराइड का निर्माण होता है उसको क्या बोला जाता है, उसको Na positive Cl negative, क्योंकि इसने एक इलेक्ट्रॉन ग्रहण किया है और इसने एक इलेक्ट्रॉन का त्याग किया है, तो इस पर धनावेश ज्यादा हो गया है और इसका ऋणावेश ज्यादा हो गया है, ठीक है। तो यहाँ पर समझने लायक ये बात है कि आयनों के आदान प्रदान से आयनिक यौगिक बने हैं, जिसकी वजह से जो इनके मध्य में आकर्षण बल है, अंतर आयनिक आकर्षण बल, वह क्या है, वह बहुत ही ज्यादा है। अब जब इनके आयनों के मध्य में आकर्षण बल बहुत अधिक है, ठीक है, तो इसका क्या मतलब है कि इनकी अवस्था परिवर्तन करने के लिए इनको अत्यधिक ताप की आवश्यकता होगी। इससे ये पता चलता है कि इनका गलनांक और क्वथनांक क्या होने चाहिए, उच्च होने चाहिए। तो मिल गया आपको अपने प्रश्न का उत्तर, इसको अपनी कॉपी में नोट कर लीजिए। देखिए, आयनिक यौगिकों के सामान्य गुणधर्मों में आप लिख सकते हो कि इनके मध्य में मजबूत अंतर आयनिक आकर्षण बल होता है, जिसकी वजह से इनका जो गलनांक होता है वह क्या होता है, उच्च होता है, ठीक है। दूसरी बात, ये भंगुर प्रवृत्ति के होते हैं, जैसे कि आप सोडियम क्लोराइड या नमक का ही उदाहरण ले लो। जब आप उन पर दाब डालते हो तो उसके जो क्रिस्टल होते हैं नमक के, वो टूट जाते हैं, वही है भंगुर प्रवृत्ति, ठीक है। ये जल में घुलनशील होते हैं, किंतु केरोसिन तेल या पेट्रोल इत्यादि जैसे विलायकों में ये नहीं घुलते हैं, ठीक है। ठोस अवस्था में इनमें विद्युत का चालन नहीं हो पाता है, क्योंकि ये क्या है? बहुत ज्यादा दृढ़ है, इनके मध्य में अंतर आयनिक आकर्षण बल बहुत ज्यादा है। लेकिन जब ये गलित अवस्था में होते हैं ना, तो इनके मध्य में जो स्थिर विद्युत आकर्षण बल है वह कम होने लगता है, कमजोर पड़ने लगता है, और जिस वजह से इसमें विद्युत का चालन संभव हो पाता है। तो ये सब है आयनिक यौगिकों के सामान्य गुणधर्म। और साथ ही साथ इस प्रश्न का उत्तर कि आयनिक यौगिकों का गलनांक क्यों उच्च होता है, यही है कि इनके मध्य में अंतर आयनिक आकर्षण बल पाया जाता है बहुत ज्यादा मजबूत, क्योंकि आपको मालूम है कि दो विपरीत आवेश एक दूसरे को बहुत तीव्रता के साथ में आकर्षित करते हैं, है ना? तो इसीलिए चलिए अब हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, मिश्र धातु क्या होते हैं, इसके दो उदाहरण भी दीजिए। तो मिश्र धातु क्या होते हैं, नाम से ही आपको पता चल रहा है किसी चीज का मिश्रण। अब धातु लगा है तो इसका मतलब है दो या दो से अधिक धातुओं का मिश्रण। तो इसकी परिभाषा क्या देंगे आप? आप बोलेंगे दो या दो से अधिक धातुओं के समांगी मिश्रण को, समांगी मिश्रण क्या होता है, जिसमें कणों का वितरण क्या होता है, समान रूप से होता है, ठीक है। तो समांगी मिश्रण को मिश्र धातु कहते हैं। इसके दो उदाहरणों में आप पीतल और कांसा, इन दोनों के उदाहरण दे सकते हो। जो पीतल होता है वह मिश्र धातु होती है कॉपर यानी कि तांबा एवं जिंक यानी कि जस्ता, इन दोनों से मिलकर बनी होती है। वहीं जो कांसा होता है वह मिश्र धातु होता है कॉपर यानी कि तांबा और टिन, टिन का प्रतीक होता है एस एन, ठीक है, इन दोनों से मिलकर बना होता है कांसा। तो आप समझ गए मिश्र धातु क्या होती है, दो या दो से अधिक धातुओं का समांगी मिश्रण, एवं इसके उदाहरण में पीतल और कांसा आप लिख सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं तो अगला प्रश्न है, दो धातुओं के नाम बताइए जो प्रकृति में मुक्त अवस्था में पाई जाती हैं। एक नंबर में ये प्रश्न आ रखा है, तो आप इसमें सीधे-सीधे बस दो धातुओं के नाम लिख देंगे जो प्रकृति में मुक्त अवस्था में पाई जाती हैं। शायद आपको याद हो जब हम लोग सक्रियता श्रेणी पढ़ रहे थे, उसमें हमने देखा था कि कुछ धातुएं बहुत ही कम अभिक्रियाशील होती हैं और उन्हें हम सक्रियता श्रेणी में बहुत ही अंतिम पायदान पर रखते हैं, है ना। तो उसमें से जो दो धातुओं के आपको नाम लिखने हैं वे क्या-क्या हैं? उसमें एक हो गया सोना। सोने का प्रतीक क्या होता है? सोना यानी कि गोल्ड, इसका प्रतीक होता है ए यू। दूसरा हो गया चांदी या फिर सिल्वर, सिल्वर का प्रतीक क्या होता है? ए जी, ठीक है। तो आपको दो ही धातुओं के नाम लिखने थे जो प्रकृति में मुक्त अवस्था में पाई जाती हैं और वे हो गई सोना एवं चांदी, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, क्या होता है जब तांबे को वायु की उपस्थिति में गर्म किया जाता है? इसके लिए आपने केवल एक रासायनिक समीकरण देनी है और यह एक नंबर के प्रश्न में पूछा गया है। तो जब कॉपर यानी कि Cu प्रतीक होता है ना कॉपर का, इसको वायु की उपस्थिति में गर्म किया जाता है। यहाँ पर आप क्या लिख लेंगे? वायु की उपस्थिति में गर्म, ये गर्म करने का साइन है। यहाँ पर आप इसको तापन, ऊष्मा कुछ भी लिख सकते हो, ठीक है। तो हमने करा कॉपर को वायु की उपस्थिति में गर्म और हमको प्राप्त हो गया कॉपर टू ऑक्साइड। हम लोगों ने इस बारे में भी डिस्कस किया था कि कॉपर के दो ऑक्साइड्स होते हैं, एक होता है क्यूप्रस ऑक्साइड जिसे हम कॉपर वन ऑक्साइड बोलते हैं और दूसरा होता है क्यूप्रिक ऑक्साइड जिसे हम कॉपर टू ऑक्साइड बोलते हैं। तो ये है कॉपर टू ऑक्साइड, इसको हम यहाँ पर इस प्रकार से लिख भी देते हैं, ठीक है। तो हम लोगों को क्या प्राप्त हो गया उत्पाद के रूप में? कॉपर ऑक्साइड या फिर कॉपर टू ऑक्साइड हमको प्राप्त हो गया, ठीक है। इस समीकरण को संतुलित कर लेते हैं तो हमको यहाँ पर मिल जाएगा two C U plus O two और इसमें उत्पाद के रूप में निर्मित हो गया टू सी यू ओ, ठीक है। चेक कर लीजिए, कॉपर के अभिकारक की तरफ दो परमाणु, कॉपर के उत्पाद की तरफ भी दो परमाणु, ऑक्सीजन के अभिकारक की तरफ दो परमाणु, ऑक्सीजन के उत्पाद की तरफ भी दो परमाणु। तो इस प्रकार से आपको इस क्वेश्चन में केवल एक रासायनिक समीकरण देनी थी और हमने इस प्रकार से लिख दी। समझ गए आप लोग? अब देखते हैं अपना अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है संक्षारण पर टिप्पणी लिखिए के बारे में तो हम लोगों ने फर्स्ट चैप्टर में भी पढ़ा था, है ना, लेकिन थर्ड चैप्टर में हमने थोड़ा ज्यादा विस्तार से पढ़ा था। अब इस पर आपने लिखनी है टिप्पणी। मैं बोल रही हूँ, आप लोगों को अपनी कॉपी में नोट करना है। हम लोगों ने क्या डिस्कस किया था संक्षारण के बारे में कि जो धातुएं होती हैं जब वे वायु में उपस्थित नमी से या फिर विभिन्न गैसों से क्रिया करती हैं तो वे संक्षारित हो जाती हैं या फिर उनके गुणों में कमी आने लगती है, है ना, या फिर हम बोल सकते हैं कि वे खराब होने लगती हैं। जैसे कि हम लोगों ने उदाहरण लिया था किसका, लोहे में जंक लगना। लोहे में जंक किस वजह से लगता है? तो लोहा यानी कि आयरन जब इसने क्रिया की वायु में उपस्थित नमी, नमी किस रूप में होगी? आर्द्रता क्या होती है? जलवाष्प के रूप में। तो ये बना देता है फेरिक ऑक्साइड, फेरिक ऑक्साइड या फिर हम इसको क्या बोल सकते हैं? आयरन ऑक्साइड, है ना। तो इस प्रकार से जो ये आयरन का ऑक्साइड होता है ना, यही होता है जंक, ठीक है। साथ ही साथ हम लोगों ने एक और उदाहरण भी देखा था कि जब सिल्वर की किसी चीज को वायु में ऐसी ही छोड़ दिया जाता है तो वह क्या हो जाती है? काली पड़ जाती है, है ना। जिसकी रासायनिक समीकरण हम इस प्रकार से लिख सकते हैं, सिल्वर यानी कि उसका प्रतीक Ag उसने क्रिया की वायु में उपस्थित सल्फर के साथ में और बना दिया सिल्वर सल्फाइड, जो कि हमें काली रंग की परत के रूप में नजर आता है। इस समीकरण को संतुलित आप इस प्रकार से कर दीजिए, टू ए जी प्लस एस और उत्पाद के रूप में निर्मित हो गया सिल्वर सल्फाइड। ठीक है, यहाँ पर ये इक्वेशन भी हमारी कुछ अधूरी सी रह गई है, इसको भी पूरा कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर ferric oxide plus hydrogen gas निर्मित होगी और इस समीकरण को संतुलित करने के लिए आप यहाँ पर टू लगा दीजिए। ठीक है, तो देखिए अभिकारक की तरफ आयरन के दो परमाणु, उत्पाद की तरफ भी दो परमाणु, ऑक्सीजन के अभिकारक की तरफ दो प्लस एक तीन परमाणु, उत्पाद की तरफ भी ऑक्सीजन के तीन परमाणु और हाइड्रोजन के यहाँ पर दो परमाणु, यहाँ पर भी दो परमाणु। इस प्रकार से आप संक्षारण समझ गए। जब धातुएं क्या हो जाएं, अपने गुणों को खोने लगें, किस वजह से? जब वो वायु में उपस्थित नमी या फिर अन्य गैसों के साथ में क्रिया कर लेती हैं तो अलग-अलग कलर की परत बना लेती हैं या उनकी जो विशेषताएं हैं वे कम होने लगती हैं, है ना, वे अपने गुणों को खोने लगती हैं, तो तब वे कहलाती हैं संक्षारित। ठीक है, तो आप इस प्रकार से इस क्वेश्चन का सोल्यूशन पेपर में लिख सकते हो। इस प्रकार से हम लोगों ने थर्ड चैप्टर को कंप्लीट कर लिया, साथ ही साथ अपने जो अभ्यास प्रश्न थे जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं उनको भी कर लिया। अब आप लोगों का काम है कि इन प्रश्नों का खूब सारा अभ्यास कीजिए, रिवाइज करते रहिए और इन्हें अच्छे से समझते रहिए ताकि पेपर के लिए आप लोगों को काफी आसानी हो सके। और इनके लिए एक कॉपी भी बनानी है, मैं बार-बार रिपीट कर रही हूँ, उसी कॉपी में सारे प्रश्नों को सॉल्व करोगे तो पेपर के पहले अच्छे से रिवाइज कर पाओगे। अब हम मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक आप अच्छे से पढ़ाई करते रहिए।